में सुरें आप सुरी लोगों का इंटिग्रल इजी क्लॉस में स्वाधत हैं मैं पार्डवाइस बेसिक गड़ी को सुरू कर रहा हूं अपने चैनल द्वारा और 30-35 मिनिट के वीडियोर की द्वारा मैं मैथ सरल करीके से कि पीच करूंगा और आप लोग बिल्कुल प्रारंभिक अस्तर से मैथ सीखना प्रारंभ करेंगे तो आज हम अपनी प्रथम का क्लास में बेसिक मैथ शुरू कर रहे हैं बेसिक मैथ के अंतरगर टॉपिक होगा कि संध्याएं कि नंबर्स बच्चों नंबर्स का हमारे जीवन में हर कदम पर उभ्योग होता है अर्था गणित हमारे चारों तरफ द्रफ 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 शूते जागते उठते बैठते खाते दीते हर वक्त हम लोग गणित कुछ न कुछ करते रहते हैं प्रतीत द्रफ करता है चाहे हो अनपर हो गमार हो बहुत पढ़ा लिखा हो जैसे नव एजे गणित हैं दो मीटर कपड़े लेला है सो मेनी थेंग इस तरह से आप देखें तो बहुत कहीं भी हमारा जीवन गणित से चुदा नहीं अब बच्चों आपके मन में आता होगा बार बारी सवाल आता होगा कि हम गणित क्यों पढ़ें गणित इसलिए पढ़ें कि उसका हमारे जीवन से सीधा सीधा संबंध है बिना गणित के जीवन मुश्किल है इसलिए हम हमारे सैंच ब्यवस्था में अन्यविस्यों के साथ गणित को अनिवारे रूप से पढ़ाया जाता है हम संख्याओं की बात करते हैं हमारे चारों तरफ संख्याएं ही संख्याएं बाग में 14 पेर संख्याएं हमें एक जोड़ी जूता लेना है तीन जोड़ी जूता लेना है यह संख्या है हमें पुर्दा बनवाने के लिए 3 मीटर कपड़ा लेना है तो यह संख्याएं किस रूप में बिना लिखे दे प्राकिर्टिक रूफ से इन संख्याओं को वजूद हैं ये संख्याएं हमारी उत्पत्ति के साथ साथ चल रहे हैं कि दस नदियां कि दस पहार कि ये जो संख्याएं हम बार बार मौकिक रूफ से दोहराते हैं कि वहीं प्राकिर्टिक संख्याएं आता हम संख्याएं के प्रतार में फर्स्ट बूफ में हम देखेंगे संख्या प्राकिर्टिक संख्याएं प्राकिर्टिक संख्याएं मिस नेचूरल नंबर नेचूरल नमबर्स जित्मी भी हम आसपास की गिंती करते हैं बिना रेटन वर्क के मौकी गुरूज से उस सारी संख्याएं कहीं ने कहीं प्राकिर्टी गुरूज से पित्ते मान रहते हैं इसलिए एक बहुत महत्पूर तार्स है मौलिक संख्याएं कहीं कहीं यह भी प्राकितिक रूप से उसी रूप में जुई हुई अन्यक्ता इनको हम मौलिक क्यों कहते हैं इंग्लिस में हम इसको कहेंगे वर्जीनल नंबर्स वर्जीनल नंबर्स मतलब कुछ वर्जीनल है इसका मतलब बात की चीज़ें क्या हैं बनाव भी कुछ होगी किर्टिम होगी अगर प्राकितिक हैं तो हमको उसी के साथ किर्टिम को जोड़ना है बच्छों समय रहे आप अगर ओरिजीनल नंबर्स है और ये नंबर्स क्या है तो तो सुने और एक यही दो ओरिजीनल नंबर्स यही दो मोलिक संख्याएं और हमारे इस गंड़ना में पुरी दुनिया में जितनी गंड़ना है होती है कि किसी वे किसी रूप में सुनने और एक के साथ होती है अब यह बता रहा हूं कि वाइसा कैसे होता है हमारे कंप्यूटर केल्कुलेटर में तो आप सबी लोग कि लिए हैं कि सुनने और एक से बाइनरी सिस्टम द्वारा सारी करना हैं लेकिन मैं बता रहा हूं कि ये यो मवरी संख्याएं भी कैसे उसे बन दियों हैं यह सुनने किसे कोई बसको मेरे हाथ में एक पे है कि अम्हें इस पेन को रिप्लेस करनें हमेरे हाप में क्या है कुछ नहीं मत सुनने खिर ये पेन तो फिर एक हो गया पिर हमने एक और पहन लिया अब हमारे पास दो प्र लेकिन यह गुए एक है यह गी एक है और एक मिलकर के लिए फिर यही एक का वजूद है कि एक पर मैं और ले दाना है अब आप देखें तीन हो गई लेकिन यह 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 कुछ किनी पर हुई तीन कहां से आए I see that 3.1 plus 1 plus आप बच्छों देखें कि तीर का कोई अस्टिप तो है नहीं तीर कहां से आया 1 1 1 हजार कहां से आया 1 1 1 1 1 1 1 1 इस मेर 1000 अब आसमें रहे हूं कि किस प्रतास से केवल दो ही मतलब कुछ नहीं है तो सुने है लेकि एक ही पूरी संख्याओं को वन ही बना देना है क्योंकि वह ही काई है वह यूनिट है तब हमारे और समझ में आ जाएगा कि किस रूम से यह मौलिक है कैसे प्राकितिक है भाग में दस पेर है तो एक पेर का अलग अस्तिक दूसरे पेर का अलग अस्तिक तो तो हो मिल करके तब 10 पेर बने अब आप समझ रही होंगे कि यह 10 जो कैसे बनेगा 1 प्लास 1 प्लास 1 प्लास 1 अंडर्स्टेंड इस यह मौलिक संख्या हैं हमारी कितनी आपके कोई पूछेगा तो बच्चों क्या बताएंगे मौलिक संख्या हैं कितनी हैं तो अब आप संधावी देंगे कैसे होंगी तो इन्ही संख्याओं से सारी संख्याएं बनी हैं और वो प्राकृतिक रूफ से हैं और सुन्य को हम प्राकृतिक संख्या में नहीं रखते हैं प्राकृतिक संख्या एक दो तीन डॉट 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 थी डॉट मिस इन्फायाइट अनुम्त ततर क्या हैं अनुम्त वरिजिनल संख्य मौलिक वाले में आप यहां लिखें जियो और वान यह किस रूप में बना आपको यह एक्सांपल कापी में नोट करें याद रखें जब भी कापी आप पढ़टेंगे फिर देखेंगे आपको रिवाई हुज रएगा कि इस सर में मौलिक संख्याओं को कैसे बताया था ओके नौट आप देखें हम प्राकृतिक संख्याएं संख्याओं से असबस्ट हो गए कि प्रकित में यह संख्याओं हैं पहले से थी इसी लिए हम इनको प्राकिर्थिक संख्याओं करते हैं। याँ हाँ तो पच्छो अभी आप प्राकिर्थिक संख्याओं के बारे में पढ़े हैं। प्राकिर्तिक संख्याओं को आप समझ गए वोगे। अब हम पूर संख्याओं को कहेंगे। पूर संख्याएं क्या हैं? That is, इंगलीज में उसको बोलेगे बोल numbers. प्राकिती इक संख्या हूं? संख्याएं एक सी सुरू होती हैं, और पूर संख्याएं 0, 1, 2, 3, 4, 5, dot, dot, dot. मेंस, अब ये जो पूर संख्याएं हुई, उसके सास सुन में जुड़ गया, आपको पता है, कि सुनने का आविस्कार, बहुत बाद में हुआ है, किसके द्वारा हुआ है? आरेवट के द्वारा, जो एक भारती है, गंतग्य थे, उसके पहले, सुनी की जानकारी नहीं थी, भारत से, अरव के लोग, हमारी, सिस्टम को, ले गए, और अरवस, वालों से यूरोप बारूं कर देता, इसलिए, हमारे सिस्टम को, हिंदू, अरवी सिस्टम करते हैं, हिंदू, और भी, पध्धत, कारण समझ में आ गया, कि, अरवस लोग जम हमारे देश में आए, हमारे यहां जो गर्णाएं होती थी, जो हमारे यहां गडित की गर्णाएं की जाती थी, हमारे महान गडित ग्यों के द्वारा जो अधनाएं अस्पस्ट की गई थी, सुन की खोज हो चुकी थी, तुम इस गडिती ग्यान को अरव के लोग अपने हां ले दे और कावांतर में वहां से इवरोब वालों को यह गडिती यह संकर्पनाएं पक्जीन, इसे लिए इनको हिंदू अरवी पग्दत करते, अब हम बात करेंगे पूर संख्याओं को समझने के बाद, आप समझ गए होगे कि एक से ले करके अनंतर की जो संख्याओं हैं प्राग्रतिक संख्याओं हैं, और सुनने को उसमें मिला दिया, तो यह हो गई, पूर संख्याओं हैं, खोल नमबर्स, अब हम बात करेंगे अंगों हमारी हिंदू अर्वी पर्धत में कुल कितने अंगों की सहाथता से हम गरनाएं करते हैं सून एक, दो, ती, चार, पाँच, छे, सार, आर, और नौ कुल कितने अंगों हैं बच्चों कुल अंगों हुए कितने दस हमारी गरना हमारी कितने भी संख्याय बनती हैं इही दस अंगों की मदद से बनती हैं यही दस अंग सारी संख्याओं का निर्मान करते हैं अरभूं、 खड़़ं गुअ यतनीaches संक्याई है सारी संक्याओं का जो निर्मान होता है इनी दस अंगों से होता है इसे लिए इस परणाली को क्या करते हैं दासमिक परणाली अब आप समझ गहे होंगे इसको दासमिक परणाली क्यों करते हैं असपस्ट है कि इसमें दस आंकों का की जरूरत होती है। हमारे computer की घुळणणा में कितने आंकों की जरूरत होती है। बच्चों हमने भी मताया सथोरा पहले। आप ध्यान दीजिए। मैंने बोला था कि हमारे computer के हासा में जहाँ computer की बात आती है वहां कितने अंख है दो इसी लिए इसको करते हैं दुरिधारी कम्प्यूटर कैसे करना करता है दुरिधारी पध्धित से अब उन इन अंकों के मुदस से जो संख्याएं बनाएंगे उसके विशाई में अथिन करेंगे अभी तो बच्चों अभी आपने जाना कि हमारे अंग कितने हैं कितने अंकों संख्याएं बनती हैं दस अंकों से सुन एक दो तीन चार पांथ छे साथ आठ और नौ अब हम खेलते हैं अंकों का खेल हमकों का खेल हमकों पता होगे अब हम इन अंकों की मदद से खेल करेंगे कैसे करेंगे इनको हम अदर बदल के लिखेंगे और फिर जानेंगे कैसे हमने लिखा वान और इसके राइट साइड में लिख दिया जीरो क्या होगे है ये दस ये कौन दस है ये दस है एक दो तीन चार पांच छे साथ आड़ नौ दस ये दस तहां से हुआ है सुने और एक को इस सिस्टम से लिखने से हुआ अब हम लिखते हैं टू दो तीन पांच अब क्या रिख को पढ़ेंगे दो सब पांच अब क्या रिख को पढ़ेंगे संध्या हम गए innे वो स करदस हो एक कि 3200 से कौना से गर इसी खायों से मिला कि यही दो भूर सांख है उसी सिह की सब्सक्रूद अगला हम आधि मिले है ऑगली संध्याटे साथ हा पांच आट चे हमें एक नहीं अे और इस नए संख्या को पहेंगे इकाई इतहाई सैक्राहजार दसजार लाग में पांच लाग सैंतालीस जार आपाश्सों च्यासी अब आप समझ करें होंगे कि इन्हें अन्कों के मदद से हम कैसे खेल खेल में बहुत सी संख्याइं बना सकते हैं अब मैं आप छोटे बच्चों को होमवर्ट के रूप में एक हुँगा कि आप इनकी मदद से बदल बदल करके सौ संख्याओं का निर्मार करें कितनी संख्याओं का यह आपका होमवर्ट है होमवर्ट में कितनी संख्याओं का निर्मार करना है आपको इन दा संख्याओं की मदद से सौ संख्याओं को बनाएं बच्चों बनाएंगे ओके अब आप सौ संख्याओं को इन ही एंपों के मदद से बनाएंगे और देखेंगे कि आप कितनी विभिन संख्याओं का निमार कर लेते हैं खुद कर लेंगे अब हम इसके आगे दूसरे बिंदु पर बात करेंगे पर दूसरा बिंदु आता है अंकों को मिलाकर छोटी और बड़ी संख्याओं को बनाना अंकों को मिलाकर छोटी और बड़ी संख्याओं को बनाना जैसे एक और दो, एक्जाम्पल में देखते हैं, एक और दो की मदब से सबसे छोटी संख्या और सबसे बड़ी संख्या बनाना, एक और दो की मदब से, सबसे छोटी संख्या और सबसे बड़ी संख्या को बनाना है, आप कैसे बनाएंगे, एक और दो, क्या है ये, बारा, फिर हम इसी की मदब से, हमने इसके अस्थान को बदल दिया, अब हमको ये संख्या मिल गए कितनी, इकीस, तो एक और दो से जो संख्या बनेगी, वो छोटी संख्या होगी, बारा, और बड़ी संख्या होगी, इकीस, हम एक अन्योत आहन लेते हैं, वो इसमें हम जोड़ केते हैं सुन्य, एक और दो की मदब से, सबसे छोटी और सबसे बड़ी संख्या का नेवाफ्ता है लिए, क्या जोड़ दिये हम, सुन्य, एक और दो, अधी तो संख्या हम ने बनाया, वो दो अंख्या की थी, अब संख्या बनेगी, तो निश्चि फीर इसमें तीन अंख है, जो संख्या हो बनेगी, तीन अंख्या होगी, संख्याओं को अंख्यों के रूप में लिखना हो, तो क्या कहेंगे, एक अंख्या, फिर, दो अंख्या, दो अंख्या, तीन अंख्या, चार अंख्या, आप समझ बिरे होंगे, कुल कितने अंख, अंख को हम ऐसे बढ़ा दे जाएगी, तो वो उतने अंख्या की संख्या बन जाएगी, तो तीन अंख हम लिए हैं, तो तीन अंखी संख्या बनेगी, और अब हम ना दे संख्याओं को, ए, सून, कुछ नहीं करना है बच्चों, आप उन्ही संख्याओं को, अस्थान बदर-बदर के लिखेंगे, और आपको नई संख्याओं बिलने लगेंगी, देख रहा है बच्चों, एक सो दो, दो सो एक, एक सो बीस, हम ने बदल दिया स्थान को, दो सो दस, देख रहे हैं, कितनी संख्या बनी, चार संख्याओं बनी, एक चीज़ का ध्याम देना है, जब सूने संख्या में हो, तो कभी महीं हम सूने को पहले नहीं लिखेंगे, तोससरा किंहिए क्योंकि सुन्ने किसी संक्या कर typिया की थिखा जाएगा तो तो थे कोई वें हैं इसलिए यह सुन्नी एक दों पिरम हम करें कर विपर जो नहीं खैंगे क्योंकि सबसे चोटी कौन है कि एक सो दो सबसे बड़ी कौन है 210 कि हमने कि तरीका इसमें देखा कि अगर हम छोटी संख्या को पहले लिखेंगे उस रूप में आगे बढ़ेंगे चोटी फिर उससे बड़ी फिर उससे बड़ी तो सबसे चोटी संख्या में देखी और सबसे बड़ी संख्या प्राप करने के लिए सबसे बड़ा अंत लिखेंगी फिर उससे चोटा फिर उससे चोटा तो हमको वो बड़ी संख्या में कि इन अंकों की मदद से हम संख्याओं का दिर्मान इस तरह सिप करते चले जाएंगे और बहुत सी संख्याएं इन अंकों की मदद से हम बना सकते हैं कि क्या अंक और संख्याँ में कोई अंतर है जब हम एक, दो, ती, चार, पांट, छे, साथ, आठ, नव तक गिनते हैं तो ये अंक और संख्याएं साथ साथ कोते हैं एक एक अंक भी है और संख्याँ दो, ती, चार, पांट, छे, साथ, आठ, नव एकिन जब दस आता है तो जब दस बनता है तो उसमें एक और सुनने आता है दस बनता है तो क्या होता है एक और सुनने इसमें कितने अंक होगे एक और सुनने जब हम 23 लिखते हैं इसमें दो आंक आए दो और ती यह संख्या है गरित की भासा में यह संख्या होगी इसको अंक कहना उजित नहीं है क्योंकि यह अंकों की मदश से बन रही और जो सेवेन है सेवेन अकेले है इसलिए अंक भी है और संख्या भी आगे हम देखेंगे और इस प्रकार कि संख्याओं में छोटी और बड़ी संख्याओं का पता लगाएंगे और उनके योग और अंतर की बातें करेंगे बच्चों आज हमने जितना आपको पढ़ाया उसको ध्यान वे रखते हुए कुछ कोस्चन दे रहे हैं कुछ पस्चन देंगे आपको होमवर्ट में अपने नोट बुक में इस होमवर्ट के पस्चनों को करेंगे तो बड़ा कॉस्चन है तीन चार और कुस्चन नमबर फर्स्ट अमको तीन चार और साथ से बनने वाली सबसे छोटी और सबसे बड़ी संख्याओं का योग कितना होगा नेक्स पोस्चन नमबर तू साथ नव सुन्य और एक से बनने वाली सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्याओं का अंतर ग्याद करें बच्चों ये क्लास इसी तरह से एके कड़ी के रूप में आगे बढ़ेगी थोड़ा थोड़ा करके कोई जल्दी नहीं है हम जो भी पढ़ें समझते हुए पढ़ें सारव तरीके से पढ़ें और धीरी धीरे सीखें क्योंकि मैं सुरू से बिल्कुर गड़ी की स्टार्टिंग से पढ़ा रहा हूँ इसलिए आप धैर पूबक सीखें अगली कच्छा ये मेरा आज का टॉपिक आएगा भाग एक के अंतरगर कर आप फुनम मेरी क्लास से जुड़ेंगे और भाग दो में आज की सिच्छन के आगे की बिंदूं का सिच्छन किया जाएगा अब अपनी समझ्या जो समझ में ना आई हो कामेंट में डालेंगे मैं कोशिस करूँगा आपकी समस्या का समारान करूँ अर्था जो बातें आपके समझ में नहीं आए मैं उसको पुनम अस्पस्ट करूँगा धन्यबाद नमस्कार